नमस्कार, देख रहे हैं Jhakas Bharat और मैं रविकांत। अभी Sadhu Yadav जी हैं साथ में और इनसे अभी नए साल को लेकर मैं जानूंगा कि क्या कुछ कहना चाहते हैं। नए साल को लेकर इस क्या कुछ कहेंगे नए साल को?
ये नए सालों में 2022 आज दो हो गया, आज 2 जनवरी 2022 है और 22 के उपलक्ष्य में हम Bihar के तमाम भाइयों को, सबको अपने तरफ से और बहुजन समाज के तरफ से सबको हम मुबारकबाद और खुशहाली का हम संदेश दे रहे हैं कि सभी लोग खुशी मनाएं, खुशहाल हों, आगे बढ़ें, तरक्की करें, Bihar तरक्की करे, देश तरक्की करे और राज्य के लोग, Bihar राज्य के लोग तरक्की करें, यही हमारी शुभकामना है।
और अभी आप जैसे राजनीतिक रूप से कहा जा रहा है कि अभी तो बसपा में है, उत्तर प्रदेश इलेक्शन को लेकर क्या कुछ कहेंगे?
हाँ, बसपा में, बसपा में है। बसपा का 10 एमपी लोकसभा में है और राज्यसभा में है और लोकसभा में 10 है, तो बसपा मजबूत पार्टी है, कमज़ोर पार्टी नहीं है। वहाँ बहन मायावती जी छः बार मुख्यमंत्री का उन्होंने शपथ लिया और सरकार चलाई, सरकार रही, इसलिए वहाँ बसपा कमज़ोर नहीं है, बसपा मजबूत है। अपने देखे होंगे आप बसपा का कितना वोट का प्रतिशत जो है, कभी वोट का प्रतिशत कम नहीं हुआ। हाँ, सीट कम हुआ, सरकारें नहीं बनी, लेकिन आज भी जो है बीजेपी के बाद वहाँ बसपा ही है जो 10 लोकसभा का मेंबर है,
सपा से ज़्यादा है, मगर कहा जा रहा है विधानसभा में कि समाजवादी पार्टी दूसरी सबसे बड़ी पार्टी होगी और अखिलेश यादव।
हाँ, नहीं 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 नहीं, ये बात सही है, इसमें कोई दो राय नहीं है। बात सही है कि बसपा जो है वहाँ तीसरे नंबर की पार्टी है अभी असेंबली में, लेकिन लोकसभा में सेकंड है।
जी जी। जी।
बीजेपी के बाद लोकसभा में सेकंड पार्टी है बसपा।
जी।
और वहाँ असेंबली में तो ये बात सही है, इसमें कोई सत्य को स्वीकार करने में कोई बुराई नहीं है और करना भी चाहिए।
जी। जी।
तो ये सही है कि वहाँ बस सपा जो है सेकंड पार्टी है असेंबली में, उत्तर प्रदेश असेंबली में, और बसपा जो है लोकसभा में सेकंड पार्टी है।
आपके अनुभव के हिसाब से क्या लगता है उत्तर प्रदेश चुनाव में इस बार बीजेपी वहां पर फिर से वापसी करेगी या फिर क्षेत्रीय दल जीतेंगे?
देखिए, मैं सब लोग आजमाइश कर रहे हैं, सभी पार्टियां कहती है कि सरकार बनेगा, हमारा बनेगा, उनका बनेगा, ये चलते रहता है। जनता को तय करना है उत्तर प्रदेश की कि किसकी सरकार बननी है, किसकी सरकार नहीं बननी है। तो जब चुनाव घोषणा होगा बहुत तरह के लोग विश्लेषण करते हैं और सभी पार्टियां अपना अपना दावा पेश करती है, तो ये दावा पेश करने में कोई बुराई नहीं है, लेकिन जनता को असली फैसला तय करना है कि किसकी हुकूमत बनेगी या किसकी हुकूमत नहीं बनेगी, ये जनता को तय करना है।
आप उत्तर प्रदेश चुनाव के प्रचार में जाएंगे, नजर आएंगे?
पार्टी हमको बुलाएगी, चिट्ठी देगी तो हम ज़रूर जाएंगे।
जरूर जाएंगे।
हाँ, पार्टी बुलाएगी तो जाएंगे।
बिहार विधानसभा में आपका पचास हज़ार से ज़्यादा वोट आया था, एक जी इक्यावन हज़ार उनतालीस, तो इसको क्या समझा जाए?
इक्यावन हज़ार उनतालीस। हाँ
बसपा के ही टिकट पर लड़े थे वहाँ?
हाँ, बसपा हमारा हाथी सिंबल है।
जी
बहुजन समाज पार्टी का हम कैंडिडेट थे और हमारा वहाँ पुराना जो है, हम वहाँ से एमएलए रहे, एमपी रहे, तो हमारा घर भी है, जिला भी है, सेगमेंट भी है, हमारा काम भी है। वहाँ हमने जो काम किया है वो काम दिखाई देता है, बोलता भी है, ऐसा नहीं है, सब कुछ है।
जी। और क्या कुछ कहेंगे अभी बिहार की राजनीति को लेकर नए वर्ष में?
बिहार के राजनीति में तो अभी उठा पुटक चल रहा है, अब आगे क्या होगा अभी तो देखना पड़ेगा।
नीतीश जी को लेकर कुछ कहना चाहेंगे?
नहीं, नीतीश जी तो अच्छा काम उन्होंने किया है। विकास के मामला में नीतीश जी ने हर शहर और गांव को जोड़ दिया है और राजधानी को जिला से जोड़ दिया है। ये तो परफेक्ट बात है, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन उनकी पार्टी का सिद्धांत, विचार, नीति क्या है और कौन पार्टी का क्या है, उसे हमको कोई लेना देना नहीं है। लेकिन नीतीश जी ने जो काम किया है, ये बिजली के क्षेत्र में, रोड के क्षेत्र में, पुल पुलिया के क्षेत्र में सराहनीय काम किया है और ये बोलना भी चाहिए कि प्रशंसा का काम उन्होंने किया है।
अगर बिहार की राजनीति में अगर सबसे बढ़िया नेता और दल चुनने के लिए बारी आएगी Sadhu Yadav जी का, तो वो किसको चुनेंगे Sadhu Yadav?
देखिए, अभी आज के डेट में, फ़िलहाल आज के डेट में नीतीश कुमार से बढ़िया कोई नज़र नहीं आ रहा है और सामने आएगा तो फिर देखा जाएगा, फ़िलहाल अभी कोई नहीं है ना।
कोई नहीं है। तो अगर सपोज that राजनीतिक रूप से अगर बसपा तो यहाँ पर कमज़ोर है
नहीं, हम बसपा को लेकर के हम बिहार घूमेंगे, हम बसपा को संगठन मजबूत करेंगे, बसपा को प्रत्येक जिला में, प्रकट पर, प्रखंड में, जिला के प्रत्येक प्रखंड प्रखंड में जाएंगे, हम दौरा करेंगे, हम प्रचार करेंगे।
जी,
बहन मायावती जी को भी हम गांधी मैदान में लाने का भी काम करेंगे। हम यहाँ लाखों लोगों का एक रैली करेंगे, ये भी हमारा है प्लानिंग। अब हम बसपा को ही बिहार में आगे बढ़ाने का काम करेंगे।
कई समय से लग रहा था कि Sadhu Yadav जी राजनीतिक रूप से अब किनारे हो गए हैं या फिर किनारे लगा दिए गए, मगर क्या अब यहाँ पर Sadhu Yadav तैयार होंगे राजनीति के लिए पहले की तरह ही सक्रियता?
नहीं, हम बिल्कुल पहले से भी हम कोई राजनीति में हैं, पहले से राजनीति में हैं और राजनीति करते आ रहे हैं। जैसे रामचंद्र जी कुछ दिन के लिए वनवास नहीं चले गए थे,
अच्छा
लेकिन काम तो कर ही रहे थे, वनवास तो गए थे लेकिन वो ड्यूटी पूरा कर रहे थे।
जी, हम्म।
उसी तरह से हमारा राजनीतिक जो ड्यूटी है वो तो हम करते आ रहे हैं, हम वनवास में कहाँ हैं। हाँ, ये ज़रूर है कि हम एमपी एमएलए नहीं हैं उतना ही, लेकिन हमारा तो लड़ाई जारी है, हम तो चुनाव लड़ते आ रहे हैं। हम बैठे कहाँ हैं? हम लोकसभा लड़े हैं, हम विधानसभा लड़े हैं, तो बैठे कहाँ हैं? राजनीति तो रहा ही, राजनीति हम, मेरा जो है राजनीति तो कहीं बंद नहीं रहा।
हम चुनाव नहीं लड़ते तब न होता कि आप राजनीतिक वनवास में हैं या आप राजनीतिक रूप से बैठ गए हैं। चुनाव तो लड़ते आ रहे हैं और जनता का काम तो हम करिए रहे हैं। जनता सुबह शाम दिन भर जनता के बीच तो हम रहिए रहे हैं, बाकी जनता का जो काम हम तो कर रहे हैं।
तो इस साल आप बसपा को Bihar में मजबूत करिएगा।
हाँ, मजबूत करेंगे, बसपा को मजबूत करेंगे और बसपा के सरकार बनाने का भी हम मजबूत करेंगे कि बसपा ही सरकार में शामिल हो या सरकार बनाए और बसपा अपने दम पर चले।
मायावती की गांधी मैदान में रैली को लेकर बात कह रहे हैं, तो ये एक मतलब, और यात्रा, अगर यात्रा करेंगे तो लोग लोग जुड़ जाएंगे।
यात्रा पहले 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 यात्रा करेंगे, पहले Bihar में यात्रा करेंगे, फिर रैली करेंगे।
इसका अभी कोई U.P इलेक्शन के बाद
नहीं, अब हम लोग का देखिए हिंदू हिंदू का जो रीति रिवाज है, हिंदू के रीति रिवाज के मुताबिक चौदह जो खरवास उतरता है, चौदह के जो दही चूड़ा का भोज होता है और उसके बाद से मकर संक्रांति का समाप्ति होता है उस दिन से, तो उसके बाद से सब शुरू हो जाता है।
जी,
तो हम ओकरा बाद से शुरू करेंगे,
मतलब खरमास के बाद।
खरवास के बाद से हम शुरू करेंगे Bihar दौरा।
Bihar में एक और राजनीतिक पार्टी खड़ी होती हुई और लड़ती हुई दिखेगी, जो तमाम पार्टियां हैं उसमें
हाँ बिल्कुल, पूरा होर्डिंग बोर्डिंग लगाएंगे पूरे Bihar में। बहन मायावती जी का बड़का बड़का तस्वीर लगेगा और हमारा जो दलित का वर्कर है, जो बहुजन समाज पार्टी का वर्कर है, सभी जाति के लोग वर्कर हैं इस बहुजन समाज में। चूँकि आप सुने होंगे कि बहन मायावती जी ने जो नारा दिया था कि ये हाथी नहीं गणेश है, ब्रह्मा विष्णु महेश है, <clears throat> तो बहुजन समाज सबके साथ है और सब लोग गणेश जी का पूजा करते हैं।
जी
सभी लोग धर्म, सभी धर्म के लोग गणेश जी का पूजा से ही शुरुआत पूजा होता है। तो गणेश हमारा सवारी है हाथी, और हाथी को सब लोग मानता है। तो जो जो हमारे हिंदुस्तान में रहने वाले लोग हैं या Bihar में रहने वाले लोग हैं, तो सब तो अपने संस्कृति को मानता ही है। तो गणेश जी से शुरुआत करता है कोई भी पूजा पाठ, तो गणेश जी तो हमारे सब हैं ही सिंबल, हाथी हमारा सिंबल है।
जी, मतलब कि अब आप एक बहुत बड़ा बात कह रहे हैं, क्योंकि अब इतनी पार्टियां हैं और उसमें अगर आप बसपा को यहाँ ले आइएगा तो फाइट और ज़्यादा एकदम मज़ेदार कर देगी।
अब वो तो जनता पर तय करेगा ना, जनता मालिक है, Bihar का जनता मालिक है, गांव गरीब गुरबा सब मालिक तो जनता है।
जी
तो जनता को तय करना है कि किसको अपनाना है, कौन दल को अपनाना है, कौन पार्टी को अपनाना है, किसका विचार सही है, किसका विचार सही नहीं है। ये सारे चीज़ों पर तो जनता का फोकस है। और जनता जिसको पसंद करेगी उसको बैठाएगी, जनता जिसको पसंद नहीं करेगी नहीं बैठाएगी। ये तो जनता पर है, जनता ही मालिक है, सब जनते के भी जाएंगे, हम हो या कोई हो, सब जनते के भी जाएगा।
जी
और जिस जनता को जिस पार्टी का भाव विचार नीति जो पसंद पड़ेगा वो आगे आएगा और जनता उसको आगे अपनाएगी।
बिल्कुल। बसपा की पहले चार पांच विधायक हुआ करती थी, पाँच छः विधायक। अगर सपोज डेट अभी अगर पाँच छः विधायक जीते तो आप किसको समर्थन करना चाहें?
देखिए, अगर जनता बराबर बसपा के भी पाँच छः विधायक जीतते रहे हैं, फिर इस बार भी हम लोग जीतते जीतते रह गए। तो ऐसा नहीं है, एक जीते भी थे रामगढ़ में हमका जी, तो पचास वोट से उनको हरा दिया गया। और जा, जामा खां भी जीते थे, लेकिन वो अपने जदयू के समर्थन में जा कर के उन्होंने सरकार में मंत्री बन गए। तो ऐसा नहीं है कि बसपा जीतती नहीं है, बसपा जीतती है। और उसी तरह से कभी पाँच गो जीती, कभी एक जीता, कभी जीतने वाला तीन चार थे वो रह गए। तो ये सवाल है। और बसपा का यहाँ मजबूती से लड़ने वाले भिन्न भिन्न जाति समुदाय के लोग आते हैं, पार्टी या दल में लड़ते हैं। लेकिन बसपा को लोगों ने जो कम संख्या में जीत के आते हैं तो कोई एक दूसरे को समर्थन में लोगों ने खींच लेता है। तो हम जनता से हमारी अपील होगी कि जो भी हमारे दल और पार्टी के मजबूत लोग चुनाव लड़ेंगे और जीतेंगे तो अपील होगी कि जो आप जीत रहे हैं आप कहीं किसी को समर्थन दे सकते हैं, लेकिन पार्टी में शामिल मत होइए। ये हमारा अपील भी रहेगा। और इसी पार्टी में रह करके काम करिए। क्या करना है, काम तो करना है, यहाँ काम करिए चाहे वहाँ काम करिए, जनता ही का काम करना है, तो कहीं से भी जनता का काम किया जा सकता है।
मायावती की पार्टी चुनने का कारण Sadhu Yadav जी का रीजन क्या है?
देखिए, हम जो है, हमारा जो सीट रिजर्व हो गया था gopalganj, बहुजन समाज पार्टी में हम गए, लोकसभा हमको मांग रहे थे वहाँ वाल्मीकि नगर से, लेकिन ये लोगों ने बीच में हमको महाराजगंज चुनाव लड़ा दिया, हम लड़ गए।
जी।
महाराजगंज में हमको पैंतीस हज़ार वोट आया था अपने दम पर ये लोकसभा में, लेकिन महाराजगंज में नरेंद्र मोदी का लहर था, उस लहर में जो है हम लड़े चुनाव, तो सब लोग जो है छिटा गए। तो कहने का मतलब है कि हमको बहुजन समाज पार्टी पसंद आया, चूँकि गरीब गुरबा का दल है और कांशीराम जी का हम लोगों का पुराना कांशीराम जी नेता रहे हैं, कांशीराम जी से हमारी बात होती थी, हम उनके Bihar में भी जो है कांशीराम जी के साथ हमारा उठना बैठना था जब आते थे तो।
और कांशीराम के ज़माने।
तो ऐसा नहीं है, हम लोग कांशीराम का विचार जो था, कांशीराम जी का विचार बहुत उत्तम था और उनका जो सोच था, माने गांव गरीब किसान मजदूर का सोच था। तो इसलिए बहुजन समाज पार्टी जो बना है, बहुजन माने बहुत जन माने सब को मिला करके बहुजन है, इसलिए हमको बहुजन पसंद पड़ा और हम बहुजन से लड़े चुनाव।
अभी अगर सभी नेताओं में अगर चुनने का बारी आएगा कि अच्छा नेता कौन है, जैसे कि मायावती जी हुई और मोदी जी हुई या नीतीश, तो अच्छा बेहतर कौन आपको लग रहा है?
देखिए, ये सब चीज़ जो है जब समय आएगा, वक्त आएगा, तो अपने आप तय हो जाता है कि कौन नेता अच्छा है कौन क्या है, वो तो सब तय हो जाता है।
जी। जी।
हाँ हाँ, फिर फिलहाल Bihar में यात्रा करेंगे और हम यात्रा से हम अपने पार्टी को मजबूत करेंगे और लोगों के बीच हम जाएंगे।
फिलहाल Bihar में आप यात्रा करेंगे और गांधी मैदान में। अभी खरमास के कारण मतलब आप हिंदू रीति रिवाज को काफ़ी प्रमुखता देते हैं।
देखिए, हिंदू रीति रिवाज जो बना है, विधि विधान, उसको तो मानना पड़ेगा, विधि विधान को तो मानना पड़ेगा। अपना अपना सोच जो है विधि विधान से चलता है। बहुत तरह के लोग मानते हैं, कोई ऐसा नहीं है कि हम ही, सब लोग बहुत तरह के लोग मानते हैं और बहुत लोग जो है नहीं मानते हैं।
जी
शंकर भगवान जब थे तो शंकर भगवान के देखिए, शंकर भगवान के जो क्या बोलते हैं असुर शक्तियाँ हैं, तो शंकर भगवान को असुर शक्तियाँ भी सपोर्ट कर रहा था और देव शक्तियाँ भी सपोर्ट कर रहा था।
जी
तो सबके नेता थे,
हाँ।
सबके नेता थे। तो कांशीराम जी सबके नेता थे, ऐसा नहीं है, सभी के नेता थे। आप देख लीजिए उठा करके इतिहास उत्तर प्रदेश का या देश का, पता चलेगा।
यानी कि आपके आ, सही अगर पहला नेता अगर चुनना हुआ तो कांशीराम जी को आप।
कांशीराम जी का विचार उत्तम था, वही हम बात बोल रहे हैं कि जैसे शंकर भगवान थे तो शंकर भगवान के हड्डा के, बिरनी के, गोजर के, सांप के, सब के, बानर के, भालू के, सब के मतलब जो है सब लोग उन, उनके साथ रहते थे। तो उसी तरह से असुर शक्तियाँ भी उनके साथ थी और देव शक्तियाँ भी उनके साथ थी। एक तरफ भूत बैताल पिचास खड़ा रहता था, एक तरफ जैसे देवी देवता सब खड़े रहते थे। तो शंकर भगवान के तरह जो है कांशीराम जी सबके नेता थे और सब लोग उनको मानते थे। इसलिए हम उनके विचार से हमारी सहमति है और उनके विचार को हमने अपनाया है और इसको हम आगे बढ़ाएंगे और बिहार के दौरा करेंगे।
तो दौरा यात्रा का ख्याल कब आया?
यात्रा का ख्याल आया है और यात्रा का ख्याल हम बनाएंगे कार्यक्रम बजाबते। हमारा अड़तीस जिला है, चालीस लोकसभा है, हम चालीसों लोकसभा के दरमियान जाएंगे। हर पंचायत गांव जितना हमसे होगा हम सब प्रखंड को, प्रखंड लेवल पर, अनुमंडल लेवल पर, जिला लेवल पर टच करेंगे।
और उसके बाद गांधी मैदान में लाइएगा, तब तो फिर तहलका मचाने वाले आप बात।
ओकरा बाद गांधी मैदान में लाएंगे। हाँ ना, ठीक है, वो तो अपना अपना पार्टी का लोग करबे ना करता है, तो हम भी अपना पार्टी का काम करेंगे।
चलिए आखिरी सवाल, उत्तर प्रदेश में क्या मायावती वहाँ पर क्या करेंगे?
नहीं, मायावती जी हमारी मजबूत है, कमज़ोर नहीं है, कमज़ोर नहीं है। दस एम पी है हमारा लोकसभा में, राज्यसभा में तो है, लोकसभा में दस एम पी है।
जी अगर ये गठबंधन होता तो शायद ज़्यादा फायदा होता है, या फिर सपा और कांग्रेस से?
अब गठबंधन गठबंधन जो है नेताओं की चीज़ है और उस पर हम क्या फोकस कर सकते हैं, क्योंकि नेताओं का अपना विचार है, क्या है क्या है नहीं है, वो तो बैठने का बात का चीज़ है, हमको इसमें बोलने की ज़रूरत नहीं
जी। बिहार बसपा का नेतृत्व कौन कर रहे हैं, आप कर रहे हैं या फिर?
है। अभी अभी बिहार बसपा के नेतृत्व करने वाले लोग हैं, अभी कोई पार्टी का प्रेसिडेंट भी नहीं है, अभी उपाध्यक्ष बना करके पार्टी काम चला रही है और वो उसके फेरा में हम नहीं है।
जी जी।
वो जो होगा पार्टी तय करेगी, किसको अध्यक्ष रखेगी, क्या करेगी, तो पार्टी को तय करना है।
मतलब बिहार में एक नई राजनीतिक नींव रखने जा रहे हैं Sadhu Yadav.
हाँ करेंगे।
चलिए अभी के लिए इतना ही कहेंगे। U.P इलेक्शन को लेकर बातें थी, और भी हम तमाम खबरें और बातें सुनेंगे, कई नई पुरानी कहानियाँ समय रहते हुए जब भी समय मिलेगा तो मैं तमाम कहानियाँ Bihar के पॉलिटिकल अपडेट्स के जरिए मैं सुनाऊंगा। अभी के लिए इतना ही कहेंगे कि आपने वक्त निकाला सर, बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you,
और आपको भी नए साल की बधाई, शुभकामनाएं।
thank you, thank you.
और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो कर लीजिएगा। धन्यवाद।